हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। तो आज हम इसमें अपनी ukpcs की strategy देखने वाले हैं। जैसे कि हमें पता है हमारे पास वन वीक बचा है, ठीक है, 14 july को हमारा एग्ज़ाम है। तो हम इसमें देखेंगे कि हमारे कौन-कौन से इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट हैं जिससे हम कम समय में अधिक स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। मैंने ये भी लिखा हुआ है ये कि किस सब्जेक्ट में कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से देखेंगे, ये हमारा syllabus है, ये लिखा हुआ है किस सब्जेक्ट पे कितना फोकस करें। और नीचे मैंने ये बुक्स बताया है करंट अफेयर और यूके स्पेशल के लिए कौन सी बुक पढ़ें, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इस एग्ज़ाम में किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो history से 17 क्वेश्चन पूछे गए हैं, इंडियन नेशनल मूवमेंट से, राष्ट्रीय आंदोलन से हमारे 6 क्वेश्चन हैं, यूके स्पेशल से 21 क्वेश्चन है, geography से 16 क्वेश्चन है। जो ऑर्गेनाइजेशन है इसकी वीडियो मैंने बना रखी है, चैनल पे अपलोड है, आप लोग इसे ज़रूर देख लीजिएगा, ताकि कम टाइम में छोटी सी वीडियो है और आप 9 क्वेश्चन अपने कवर कर सकते हैं। फिर साइंस के 12 क्वेश्चन है, इजी होते हैं। एनवायरनमेंट के 2 क्वेश्चन है, सबसे कम weitage इसी का है। पॉलिटी के 17 क्वेश्चन है, पॉलिटी को आप अच्छे से कवर कर सकते हैं कम समय में ही। कंप्यूटर के 5 क्वेश्चन है, इसकी कोई आप एक मैराथन देख लीजिए। economy के 13 क्वेश्चन है, काफ़ी अधिक होते हैं, आप इसको एक बार इसके कुछ बेसिक चैप्टर हैं वो चैप्टर पढ़िए, जैसे जीडीपी हो गया, इन्फ्लेशन हो गया। करंट अफेयर के 27 क्वेश्चन है, इसके लिए मैं लास्ट में एक बुकलेट बताऊंगी, उससे आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। culture के 2 क्वेश्चन है, उतना जरूरी नहीं है। <clears throat> अब हम देखते हैं, हमने देखा किस सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट हमारे प्रायोरिटी लिस्ट में होने चाहिए, ठीक है, प्रायोरिटी होने चाहिए। तो हमारे प्रायोरिटी सब्जेक्ट में होने चाहिए, सबसे पहले पॉलिटी होना चाहिए, जैसा कि आपने देखा 17 क्वेश्चन पूछे गए हैं। यूके स्पेशल, जैसे कि आपको पता है कि इस बार 50 क्वेश्चन यूके स्पेशल से ही पूछे जाने हैं, 50% नहीं 50 क्वेश्चन। फिर होना चाहिए करंट अफेयर, फिर हम geography, economy और ऑर्गेनाइजेशन, ये सब्जेक्ट ऐसे हैं जिससे हम कम समय में अधिक आउटपुट ले सकते हैं, ठीक है। यही हो गया यूके स्पेशल से current affair, organisation, geography plus history और पीवाईक्यू। पीवाईक्यू जरूर देखना, ठीक है। ये सब्जेक्ट भी यही लिखे हैं, priority geography, polity, economy, environment, UK special, history और लास्ट में साइंस। ये इसका syllabus दिया गया है, आपने देखा होगा कि इसमें syllabus बिल्कुल डिस्क्राइब करके दिया गया है, एक एक शब्द अलग अलग लिखा है, कौन से टॉपिक में क्या पढ़ना है, ठीक है, किस सब्जेक्ट में क्या टॉपिक पढ़ना है, कौन सा टॉपिक पढ़ना है, ये पूरा दिया गया है, ठीक है। अभी हम cutoff पर भी बात करेंगे इसमें। ये देखिए, इसी तरीके से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का syllabus है ये, फिर हमारा भूगोल का syllabus है, ठीक, राज्य व्यवस्था का syllabus है। इसी तरीके से पूरा syllabus दिया गया है। economy का syllabus है ये हमारा, ये हमारा पॉलिटी का syllabus है, एक एक टॉपिक अलग अलग लिखा हुआ है बिल्कुल।
ठीक है, ये ये हमारा geography का है, मौसम पूर्वानुमान, साइंस टेक का है ये, इतिहास, योगदान, ये हमारी करंट अफेयर की पुस्तक है, अभी देखेंगे इन्हें। अब हम देख लेते हैं थोड़ा सा कट ऑफ कि हमारी कट ऑफ कितनी गई है। ठीक है, तो हम बात करेंगे, आपको पता है कि ये एग्ज़ाम अभी लास्ट ईयर कब हुआ था, 2021 में हुआ था, 2022 में रिजल्ट तो 2021-22 में हुआ था। तो जो फीमेल की कट ऑफ गई थी, फीमेल की कट ऑफ गई थी seven nine point six nine approx eighty. लेकिन इस, इसमें आप सबको पता होगा कुछ इशू हुआ था कि जो इन्होंने Uttarakhand की जो फीमेल थी उन्हीं को इसमें कट ऑफ में शामिल किया था, बाकी अदर स्टेट की फीमेल को जनरल में काउंट किया गया था। हालांकि ये भी किसी को क्लियर नहीं पता है कि लास्ट में क्या डिसीजन हुआ था, तो फिर भी आप लोग अपना जनरल ही मानकर चलें जो Uttarakhand से बाहर की फीमेल है, और Uttarakhand वाली अपना 80 कट ऑफ मानकर चलें। मेल के लिए और जनरल, जनरल और मेल के लिए जो अदर स्टेट के भी हैं, जो उस स्टेट के जनरल हैं, उनके लिए कट ऑफ गए थे 94.01, ठीक है, 95 लगभग। तो इससे हमें ये पता चलता है कि हमें अपनी कट ऑफ का टारगेट क्या रखना है। कट ऑफ का टारगेट रखना है हमें 100 प्लस, ठीक है, 100 प्लस टारगेट रखेंगे तभी हम सेफ स्कोर में पहुंच पाएंगे और अच्छे से मेंस की प्रिपरेशन कर पाएंगे। ठीक, तो अभी तक हमने देख लिया किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं और कौन से सब्जेक्ट प्रायोरिटी लिस्ट में रखे जाएंगे। ठीक है, फिर हमने देखा syllabus क्या था, ठीक, फिर हमने देखा अपना कट ऑफ क्या रहा है। अब हम ये देखिए चार मैंने अलग से लिखे हैं, ऑर्गेनाइजेशन पढ़िए, कंप्यूटर जीके पढ़िए, करंट अफेयर पढ़िए और यूके स्पेशल। ठीक, इसी से आपके कम समय में अधिक क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। अब हम देख लेते हैं कि हमें बुक कौन सी पढ़नी है। तो हमें करंट अफेयर के लिए एक बुक आई है मार्केट में, ग्रीन टर्न, ग्रीन कलर की ही है इस बार जो आई है ग्रीन टर्न। यहाँ मैंने फोटो इसलिए लगाई है क्योंकि फिर वो कॉपीराइट क्लेम हो जाता है तो फिर दिक्कत हो जाती है। ठीक है, अगर आपको इसकी फ़ोटो देखनी है तो आप मुझे बता देना, मैं कोशिश करूँगी। ग्रीन टर्न के लिए करंट अफेयर के लिए आई है ग्रीन टर्न। और एक हमारा आया तथ्य सार, तथ्य सार आया हमारा। ठीक है, तो तथ्य सार किसके लिए, Uttarakhand स्पेशल और करंट अफेयर के लिए है। ठीक, तथ्य सार हमारा Uttarakhand स्पेशल और करंट अफेयर के लिए है। आपका कोई भी डाउट है इसमें तो आप कमेंट कर देना, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगी। बाकी अच्छे से पढ़ते रहिए। All the best and thank you.